खबर नाई न्यूज चैनल को सब्स्क्राइब करें और बैल आइकन दबा कर हमारी सभी न्यूज प्राप्त करें नमस्कार आप देख रहे हैं खबर नाई नोर में हूँ आपके साथ प्रिती शर्मा जीला एम शेहर कॉंग्रेस कमिटी हर्दोई द्वारा भाजपा हर्दोई सांसथ के आवास किम्त कारेले पे कॉंग्रेस जनों ने प्रदशन कर सांसथ को ग्यापन प्रेशित किया कांग्रेसियों ने किसान अध्यादेश वापस लो नियूतम समर्थन मोली की गारंटी कानूद बनाये जाने की मांग के फ्लेक्स हाथों में पकड़े थे जीला अध्यक्ष आशिशकुमार सिंग के नैतत में प्रदशन किया गया हर्दोई भाजपा सांसत को प्रेशित किये गए ग्यापन में मांग करते हुए कहा कि केंजे सरकार द्वारा तीन किसान विरोधी बिल्द वापस किये गए हैं सांसत के अंदर से लेकर सड़क तक कॉंग्रेस पार्टी लगाता इन किसान विरोधी कानून के खिलाब आंदोलन रत राहुल गांदी के नैतत में पार्टी के किसान समिलन हस्ताक्षर अभियान और टेक्टर वो बेल गाडी रेल्यू के माध्यम से जन विरोधी इस कानून का विरोध किया गया इस करम में कॉंग्रेस पार्टी किसान संगठन द्वारा आयोजित प्रदेशन का समर्थन करते हुए ये मांग करते हैं कि सरकार ततकाल इस कानून को वापस ले और किसान हीतों की रक्षा के लिए नियूतम समर्थन मुल्य की यारंटी है तु कानून अज हम सभी कॉंग्रेस जनों ने जिला और शेहर कॉंग्रेस कमेटी खमारे कार्करताओं लें जो हमारे सानसद है मानी हरदूइसे जब्रकाष जी उनके आवास पर सांखेतीक प्रदेशन करते हुए अपना ग्यापन प्रशीद गिया है उत्तर प्रदेश कंग्रेस के मेर पर हम लोग आज ये मांग करने आए हैं कि जो किसान अध्यादेश उसको वापस लिया जाए और किसानों को नियूंतम समर्थन मूल की गारंटी का कानून पारित किया जाए आप देख रहें कि आवास सांसाजी के आवास के पडोस में ही नवीन गल्ला मंडी है और मुझे लगता है शायद ही वह गल्ला मंडी जाए कि उन्होंने अपने धान सेंटरों का कभी निरिक्षन किया हो यदि वह इतनी जहमत उठा लेते हैं तो शायद आज किसानों की इसी गल्ला मंडी के अंदर 1868 को जाए 900 रुपे उपना धान नहीं बेचना पड़ता है यूपी के हर दोई से अखिलेव सिंग की रिपाउप फिलाल इतना ही आज के लिए बने रही है हमारे साथ खबर नाइन में